जैसा कि आप सबको पता है, Indian Air Force को Dassault Aviation ने अभी पांच राफेल Aircraft डिलीवर किए हैं। बहुत से लोग पूछते हैं भैया ऐसा क्यों, हमें ऐसा नया सा जादू वाला राफेल क्यों चाहिए? तो इसी को मैं सिंपल फॉर्मेट में यहां पर बताऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं फिर। राफेल के बारे में बताने से पहले मैं आपको थोड़ा एयर डोमिनेंस का इंपॉर्टेंस यहीं पर शॉर्ट में समझाऊंगा। India के दो बहुत ही विचित्र टाइप के पड़ोसी हैं, एक चाइना और एक पाकिस्तान, जिनको हर बात पर टांग अड़ाने का बहुत शौक है। इनको इनकी लिमिट में रखने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने रिसेंटली काफी वेपनरी सिस्टम खरीदे हैं। गल्फ वॉर से टेररिज्म को रोकने तक एयर पावर ने अभी तक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है और जिसका रिजल्ट भी काफी इंप्रेसिव है। India को उसकी Air Force की ताकत का अंदाजा Kargil वॉर में जाकर पता लगा, जिसमें मिराज 2000 और रशियन Aircraft मिग 29 की जोड़ी बहुत ही जबरदस्त थी। इस जोड़ी में मिग 29 ने बियॉन्ड विजुअल रेंज की मिसाइल से पाकिस्तान की एयर पावर को Kargil से 40 किलोमीटर पीछे रखा और वहीं दूसरी तरफ मिराज 2000 ने टाइगर हिल पर पाकिस्तान बेसिस को पूरी तरीके से स्वाहा मतलब खत्म कर दिया और बाद में ऑपरेशन सफेद सागर ने इंडियन आर्मी की विक्ट्री के लिए आधारशिला रखी और हमने Kargil वॉर जीत लिया। Kargil वॉर के बाद Indian Air Force समझ गई कि भैया हमको नए Aircraft की बहुत ज़रूरत है जो कि इंडियन सोवेनिटी यानी कि भारत की संप्रभुता को मेंटेन कर सके। इसी के लिए Indian Air Force ने एक प्रोजेक्ट बनाया जिसमें उन्होंने 126 फाइटर एयरक्राफ्ट्स की रिक्वायरमेंट्स शेयर की, जिसमें France के Dassault Aviation के राफेल ने बाजी मार ली। डे वन से ही मॉडर्न वॉरफेयर में एयर डोमिनेंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जिससे कि एयर टू ग्राउंड और air to sea operations safely और इफिशिएंटली कंडक्ट हो सके। किसी भी काउंटर इंसर्जेंसी कॉन्फ्लिक्ट में एयर आर्म हमेशा फॉरफ्रंट पर होती है, जिससे कि वहां के अलाइड फोर्सेस को पर्याप्त मात्रा में सपोर्ट मिलता रहे। एग्जाम्पल के लिए 11 सितंबर 2001 यूएसए में जो हुआ उसने प्रूव किया कि भैया पीस टाइम में भी हमें अपनी नेशनल एयर स्पेस और एयर डिफेंस असेट को बहुत ही बढ़िया तरीके से डिप्लॉय करना चाहिए। अब आपको थोड़ा सा ही सही एयर असेट और एयर पावर की इंपॉर्टेंस पता चल गई, तो बात करते हैं Indian Air Force के सबसे नए नवेले Fighter Aircraft राफेल की। राफेल के पास ओमनी रोल कैपेबिलिटीज है और जिसकी वजह से काफ़ी गवर्नमेंट्स इस Aircraft को लेना चाहती हैं। ये एक ऐसा Aircraft है जो कि अगर कम नंबर्स में भी होगा तो भी बहुत ही बड़े रेंज को ईजिली कवर करता है। एक कहावत है हमारे यहाँ इससे रिलेटेड, देखन में छोटन लगे घाव करे गंभीर, इस पर बराबर फिट बैठती है। राफेल की इंपॉर्टेंस डिफेंस सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा है, जिसमें quick reaction alert, air defence, air sovereignty missions, power projection, external missions के डिप्लॉयमेंट्स में deep strike missions, ground forces के लिए air support, recon missions, pilot training and sorties और न्यूक्लियर डिटरेंस ड्यूटीज आते हैं। राफेल में तीन वेरिएंट्स हैं, राफेल बी टू सीटर्स जिसको लैंड बेसिस से ऑपरेट करते हैं, राफेल सी सिंगल सीटर जिसको लैंड बेसिस से ऑपरेट करते हैं, राफेल एम सिंगल सीटर जिसको Aircraft कैरियर्स में यूज करते हैं। इन तीनों में ही एयरफ्रेम और मिशन कैपेबिलिटीज सेम है। लेटेस्ट कॉन्फ्लिक्ट जिसमें एयर पावर का यूज हुआ था उसको पॉलिटिकल डिसीजन मेकर्स चार पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। नंबर वन वर्सैटिलिटी, जिसको प्रतिभा भी बोलते हैं। इसमें यह देखा जाता है कि इस पर्टिकुलर एयर पावर को डिफरेंट मिशंस में हम कैसे इफेक्टिवली यूज कर सकते हैं। Number two interoperability means allied forces के साथ फाइट करने की कैपेबिलिटी, जिसमें common procedures, standard agreement, collaboration और डिफरेंट सिस्टम के साथ रियल टाइम कम्युनिकेशन होता है। नंबर थ्री फ्लेक्सिबिलिटी, इसमें डिफरेंट मिशंस को एक ही सॉर्टी में कंप्लीट करने की कैपेबिलिटी चेक की जाती है। And number four and last survivability, जिसमें स्टेल्थ कैपेबिलिटी और एडवांस इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम को डेंस थ्रेट एनवायरनमेंट में रिस्पॉन्स कैसा होगा चेक किया जाता है। इसीलिए राफेल को ओमनी रोल का टैग मिला है और because Rafale के अंदर ये सारी कैपेबिलिटीज हैं। राफेल Aircraft के एयरफ्रेम डेल्टा Wings और क्लोज कपल्ड कैनर्ड के साथ आते हैं, जो कि किसी भी फ्लाइट कंडीशंस में सेंटर ऑफ ग्रेविटी की पोजीशन को वाइडर रेंज और पूरी फ्लाइट के दौरान एक एक्सीलेंट हैंडलिंग्स भी प्रोवाइड कराते हैं। क्लोज कपल्ड कैनर्ड्स और डेल्टा, डेल्टा Wings राफेल की कॉम्बैट परफॉर्मेंस को बहुत ही ज़्यादा इन्हांस करते हैं। हाई एंगल ऑफ अटैक की सिचुएशन में भी ये पूरी तरीके से सही रहता है। अगर हम कॉम्पैक्ट डिज़ाइन Aircraft की बात करें तो इसकी यूनिक डिज़ाइन इसको स्ट्राइक मिशंस के रेंज परफॉर्मेंस और वेपन लोड में सबसे बेहतर बनाती हैं। Advanced digital fly by wire flight control system इसको लॉन्गिट्यूडिनल स्टेबिलिटी और सुपीरियर हैंडलिंग परफॉर्मेंस प्रोवाइड कराता है। इसी की वजह से वन मिलियन फ्लाइट आवर्स में भी सिंगल एक्सीडेंट नहीं हुआ, तो सेफ्टी के पर्पज से ये बहुत ही ज़बरदस्त है। राफेल में कंपोजिट मटेरियल्स बहुत ज़्यादा यूज़ हुए हैं, जो कि वेटेड एरिया का ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट कवर करता है। वेटेड एरिया बेसिकली Aircraft का वो एरिया होता है जहां पर Aircraft को ठंडी ठंडी हवाएं लगती हैं, और इसी कंपोजिट मटेरियल्स की वजह से मैक्स टेक ऑफ वेट 40% तक इंक्रीज हो जाता है। ट्रेडिशनल एयरक्राफ्ट्स एल्यूमिनियम और टाइटेनियम के होते हैं। राफेल का दिल एम एटी एट टू से सजाया गया है, जिसे साइंटिफिक भाषा में हम Engine बुलाते हैं। ये एक नए ही दौर का टर्बोफैन Engine है जो कि high thrust to weight ratio provide कराता है, जिसका मेंटेनेंस ईजी होता है, डिस्पैच रिलायबिलिटी ज़्यादा और ऑपरेटिंग कॉस्ट काफ़ी कम होती है। इसी के चलते राफेल तीन सेकंड के अंदर आइडल से आफ्टर बर्नर में कन्वर्ट होने की कैपेबिलिटी रखता है। अगर Radar की बात करें तो राफेल में R V E two E E S A radar use हुआ है। सिंपल भाषा में ये Radar बिना अपने डायरेक्शन को चेंज किए मल्टीपल टारगेट्स को लोकेट कर सकता है।
इसके कई और फायदे भी हैं, जैसे कि रिलायबिलिटी, दुश्मन के radar warning receiver R W R से लोकेट होने की प्रोबेबिलिटी कम होती है, इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग को ये रेजिस्ट करता है, Meteor air to air missile को बहुत दूर से ही देख लेता है और इसमें मल्टी मोड कैपेबिलिटी भी है। मैं ज़्यादा डीप में नहीं जाऊंगा वीडियो में, बट अगर आपको यही ऐसे राडार का डीप एनालिसिस चाहिए तो कमेंट सेक्शन में अपनी भावनाएं व्यक्त कर सकते हैं। थेल्स कंपनी ने इसके फ्रंट सेक्टर ऑप्ट्रॉनिक्स को डेवलप किया है, जिससे ये राडार जैमिंग से इम्यून है और किसी भी टाइप के दुश्मन को दूर से ही देखकर आइडेंटिफाई कर लेता है। एयरबॉर्न और ग्राउंड टारगेट्स से इसको बचाने के लिए इसमें Spectra, जो कि एक इंटरनल इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम है, इसमें लगाया गया है। इसको थेल्स और एमबीडीए ने मिलकर बनाया है, जो कि किसी भी इनकमिंग मिसाइल, लेजर थ्रेट या फिर राडार की इंफॉर्मेशन बहुत ही एक्यूरेटली पायलट को प्रोवाइड कराता है। राफेल की नेट सेंट्रिक कैपेबिलिटी, जिसमें डेटा फ्यूजन सॉफ्टवेयर और डेटा लिंक्स की वैरायटीज इसको एक इंटीग्रेटेड बैटल स्पेस बनाती हैं। नया Talios targeting and laser designation pod, जिसको थेल्स ने बनाया है, राफेल को दिन और रात में सर्विलांस की कैपेबिलिटी प्रोवाइड कराता है और लेजर गाइडेड वेपन्स को एक्यूरेटली विद लव डिलीवर करता है। थेल्स ने स्ट्रेटेजिक और टैक्टिकल मिशंस के लिए राफेल में Areos रेकॉन सिस्टम लगाया है, जिसको Libya, Mali, Central African Republic, Iraq और सीरिया में डिमॉन्स्ट्रेट भी किया गया है। इस हाईटेक सिस्टम ने खुद को चाहे दिन हो या रात, long range sorties, low and high altitude और हर कंडीशन में खुद को प्रूव किया है। राफेल का multi sensor data fusion process भी बहुत यूनिक है, जिसमें सारे सेंसर की इंफॉर्मेशन को गैदर करके पायलट को एक डिजिटल एक्सप्लेनेशन प्रोवाइड करता है और पायलट एक टैक्टिकल डिसीजन मेकर की तरह काम करता है, ना कि एक सेंसर ऑपरेटर की तरह। राफेल का मैन मशीन इंटरफेस भी बहुत यूनिक है, जो कि Dassault Aviation ने डेवलप किया है, जो कि hands on throttle and sticks HOTAS control concept को टच स्क्रीन के साथ कंबाइन करता है। सिंपल भाषा में ये सभी मीडियम और long range term and actions और टैक्टिकल सिचुएशन की एनालिसिस करके पायलट को हेड लेवल डिस्प्ले पर मल्टीपल इमेजेस के फॉर्मेट में शो करता है और ये सारी प्रोसेस विद इन सेकेंड्स कंप्लीट होती है। राफेल के कॉकपिट में वो सारी खूबियां हैं जो कि एक ओमनी रोल फाइटर Aircraft में होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, दोनों साइड फील्ड व्यू काफी वाइड होते हैं, G protection with 29 degree tilted seats के साथ इंक्रीज की गई है और एयर कंडीशनिंग सिस्टम किसी भी वेदर कंडीशन में बहुत ही इफिशियंट है। वैसे तो राफेल में काफी वेपन्स यूज किए जा सकते हैं, बट हम यहाँ पर कुछ अद्भुत वेपन्स के बारे में बात करेंगे। मीका, ये एक beyond visual range air to air missile है, जिसे किसी भी Aircraft को इंटरसेप्ट करने में या फिर कॉम्बैट और सेल्फ डिफेंस सिचुएशन में यूज किया जाता है। इसे हम विद इन विजुअल रेंज भी यूज कर सकते हैं। इसकी ऑपरेटिंग रेंज 500 मीटर से 60 किलोमीटर तक होती है। वेट अप्रॉक्स 112 किलोग्राम होता है। मीटियोर, इस एयर टू एयर मिसाइल की ऑपरेटिंग रेंज 100 किलोमीटर से ज़्यादा है और ये रेंज कंट्री वाइज वेरी करती है, जो डेटा क्लासिफाइड होता है। इसकी स्पीड मैक 4 से भी ज़्यादा होती है और ये दुश्मन के लिए एक नो एस्केप जोन बनाती हुई चलती है और इसी की वजह से इसे एयर कॉम्बैट में गेम चेंजर भी माना जाता है।
हैमर, ये एक air to ground fire and forget weapon series है जिसमें बहुत ही advance laser guidance system use होता है। इसकी हाई एल्टीट्यूड पर ऑपरेटिंग रेंज 60 से 65 किलोमीटर और लो एल्टीट्यूड पर अप्रॉक्स 15 किलोमीटर होती है। राफेल में स्कैल्प, जो कि एक long range stand off missile है, और A M thirty nine Exocet, जो कि एक एंटीशिप मिसाइल है, को भी यूज करते हैं। इसमें 2500 राउंड्स पर मिनट की नेक्स्टर thirty M seven nine one thirty M M की इंटरनल कैनन भी होती है। अकेले राफेल का वेट 10 टन होता है और इसमें 14 हार्ड पॉइंट्स होते हैं, जबकि राफेल एम वेरिएंट में 13 हार्ड पॉइंट होते हैं। इनमें से 5 हार्ड पॉइंट को ड्रॉप टैंक्स और हैवी ऑर्डिनेंस के लिए यूज करते हैं। राफेल की टोटल एक्सटर्नल लोड कैपेसिटी 9 टन से ज्यादा है और आप ये समझ ही सकते हैं कि राफेल का खुद जितना वेट है वो लगभग उतना ही पेलोड वेट उठाता है। राफेल में मिड एयर रिफ्यूलिंग और एक ही सॉर्टी में एयर टू ग्राउंड और air to air strike missions को कंप्लीट करने की कैपेबिलिटी भी होती है। तो इन्हीं सब खूबियों को देखते हुए Indian Air Force ने राफेल को प्रॉपर स्क्रीनिंग के साथ सेलेक्ट किया और ये Indian Air Force को मॉडर्न वॉरफेयर की एज में एक अलग ही मुकाम पर लेकर जाएगा। इसी के साथ हम इस टॉपिक को इस वीडियो में यहीं पर एंड करते हैं। हो सके तो अपने फीडबैक कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। हम इसी तरह इंडियन आर्म्ड फोर्सेस से रिलेटेड वीडियोस लाते रहेंगे। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अति आवश्यक है और घंटी के ऑप्शन को दबाना मत भूलिएगा, उसी से आपको हमारी नई वीडियो अपलोड्स की नोटिफिकेशंस मिलेगी। जय हिंद।